हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में क्या आपने कभी सोचा है कि इस्तरियों को मासिक धर्म क्यों आता है आज हम भी इस वीडियो में आपको इसी बारे में बताने वाले हैं कि किस राप के कारण इस्तरि को मासिक पीड़ा होती है इससे पहले यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि मैं जो भी अब वीडियो डालूँ उसका नोड़िकेशन आपको मिलता रहे हमारे प्राचिन भारतिय पुराणों में भी मासिक धर्म का उलेख मिलता है मासिक धर्म क्यों होता है इस पर एक पौराड़िक कथा भी मौझूद है जो इंडरे देव से संबन्दित है भागवत पौराण में वर्णित एक कथा के अनुसार एक बार ब्रेस्पती जो देवताओं के गुरू थे वे इंडरे देव से काफी नाराज हो गए इसके चलते असुरों ने देवलोग पर आक्रमण कर दिया और इंडरे को अपनी गद्दी छोड़ कर भागना पड़ा असुरों से खुद को बचाते हुए वे सिस्टी के रच्नकार भगवान ब्रह्मा के पास महुचे और उनसे मदद मांगने लगे तब ब्रह्मा जी ने उन्हें बताए कि उन्हें एक ब्रह्म ज्यानी की सेवा करने चाहिए यदि वह प्रिसंद हो जाएं तो उन्हें उनकी गद्दी प्राप्त हो सकती है आग्यान उसार इंडरे देव एक ब्रह्म ज्यानी की सेवा में लग गए लेकिन वे इस बास से अंजान थे कि उस गानी की माता एक असुर थी इसलिए उसके मन में असुरों के लिए एक बिशेश सिस्थान था इंडरे देव दावरा अरपित की गई सारी हवन सामेगरी जो देवताओं को चड़ाई जाती है वो ग्यानी उसे असुरों को चड़ा रहा था इससे उसकी सारी सेवा भंगा हो रही थी जब इंडरे देव को सब पता लगा तो ये बेहत किरोधित हो गए और उन्होंने उस ब्रह्म ग्यानी की हत्या कर डाली एक गुरू की हत्या करना घोर पाप था जिस कारण उन पर ब्रह्म हत्या का पाप आ गया ये पाप एक भयानक राक्षष के रूप में इंडर का पीछा करने लगा किसी तरह इंडरे ने खुद को एक फूल के अंदर छुपाए और एक लाग साल तक भगवान विष्णू की तपस्या की तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान विष्णू ने इंडरे देव को बचा तो लिया लेकिन उनके उपर लगे पाप को मुक्ती के लेग सुझाओ दिया इसके लिए इंडरे को पेड जल भूमी और इस तरी को अपने पाप का थोड़ा-थोड़ा अंस देना था इंडरे के आगरह पर सब राजी हो गए लेकिन उन्हें बदले में इंडरे देव से एक वर्दान देने को कहा सबसे पहले पेड ने उस पाप का एक चोथाई हिस्सा ले लिया जिसके बदले इंडरे ने उसे एक वर्दान दिया वर्दान के अनुसार पेड चाहे तो सोयं ही अपने आपको जीवित कर सकता है इसके बाद जल को पाप का हिस्सा देने पर इंडर देव ने उसे अन्य वस्तों को पवित्र करने की सक्ति प्रदान की यही कारण है कि हिंदु धर्मे में आज भी जल को पवित्र मानते हुए पूजा पाठ में इस्तिमाल किया जाता है तीसरा बाद इंडर देव ने भूमी को दिया इसके वर्दान स्वरुप उन्होंने भूमी से कहा उस पर आई कोई भी चोट हमेशा भर जाएगी अब आखरी में बारी इस्तिरी की थी इस कतागी अनुसार इस्तिरी को पाप का हिस्ता देने के फलसरूप उन्हें हर महने मासिक धर्म होता है लेकिन उन्हें वर्दान देने के लिए इंड़ देव ने कहा कि महलाई पुरुसों से कई जाना काम का आनन्द उठाएंगी इस दोरान वे ब्रह्म हत्या यानि की अपने गुरू की हत्या का पाप ढो रही होती है इसलिए उन्हें अपने गुरू तदा भगवान से दूर रहने को कहा जाता है यही कारणाय की प्राचिन समय से ही मासिक दर्म के दौरान महलाओं को मंदिर जाने की मनाई थी अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सेयर कीजिए ताकि मैं रोज नहीं नहीं वीडियो आपके लिए ला सकूँ